अमेरिकन साइको अगले दिन हम देखती है कि वो अपनी बोड़ी की काफी अच्छे से केर करता है अगले दिन दो पहर के टाइम टेलर की शॉप में जाकर उससे बहस करने लगता है क्योंकि उसने अभी तक उसका सूट ठीक नहीं किया था अब यहां एक लड़की आती है जो कि उसे जानती थी इसके बाद वो सांथ हो जाता है और उस लड़की को अगले सेटरडे में डेट पर चलने को कहता है इस पर वो आने के लिए तयार हो जाती है खैर अगले दिन ओफिस मीटिंग में हम देखती है कि पैट्रिक एक अलगी सूट पहन कर आया है और वो नहीं चाहते कि कोई भी नफरत करता है लेकिन उसके सामने वो बिल्कुल नॉर्मल भी हिप कर रहा था यहां पॉल अपना एक बिजनिस कार्ड टीमेथी को देकर चला जाता है अब कुछ देर बाद पैट्रिक सभी को अपना कार्ड दिखानी लगता है जो कि काफी अच्छी से प्रिंट किया गया लेकिन पैट्रिक उसका कार्ड देकर काफी ज्यादा गुस्सा होता है क्योंकि सब अब पॉल के कार्ड की तारीफ करने लगे थे अब उसे ये बत बरदास्त नहीं होती कि कैसे पॉल उससे किसी चीज में आगे निकल सकता है अब रात में वो गुस्से में आकर अपने घर जा रहा होता है इसी वीच उसे बैगर मिलता है और उससे फूड मांगनी लगता है पहले तो पैट्रिक उससे पूछता है कि वो कोई जॉब क्यों नहीं ढूंड लेता लेकिन इस वक्त उससे काफी भूंक लग रही थी इस वरा से वो उससे बार बार खाना मांगनी लगता और इसे हम समझ पाते हैं कि वह अपनी मनमानी के लिए किसी को भी माड़ सकता है अब हम कुछ टाइम बात का सीन देखते हैं जहाँ क्रिसमस का दिन आ चुका था वो सब ऐक पार्टी में मिलते हैं जहां पैट्रिक की फाइनस एविलिन भी आयों थी केर पैट्रिक पॉल से मिलता है और उसे अपने साथ डिनर पर इन्वाइट करने लगता है पॉल उसकी बात मान लेता है और दोनों एक साथ रेश्टोरेंट में आकर डिनर करने लगते है यहाँ पॉल ड्रिंक पीने की वरसे काफी नसे में आ जाता है इसके बाद पैट्रिक उसे अपने घर ले आता है इसी वीच हम देखते हैं कि पैट्रिक घर आकर एक रेन कोट पहन लेता है और बाद में एक म्यूजिक को तेज आवाज में प्ले कर देता है असल में पैट्रिक यहाँ उसे मारने लाया था अब वो एक कुलहाडी लेता है और एक ही बार में पॉल पर अटेक करके उसे मार देता है इसके बाद वो कुलहाडी से उस पर बार बार अटेक करता है जिससे हम समझ जाते हैं कि वो एक साइक एक इनसान है ये सब वो उसी कार्ड की वरसे कर रहा था के रब उसकी बोड़ी को बैग में रखकर ठिकाने लगाने जाने लगता है जब वो उस बैग को गाड़ी में रख रहा होता है तब ही यहां उसका एक साथी लूइस आ जाता है लेकिन पैट्रिक उसे भाव नहीं देता और body को ठिकाने लगाने चला जाता है अब वो जल्दी से Paul के घर आ जाता है और वहाँ से उसका कुछ सामान पै करके London भेज देता है और साथ ही Paul की आवाज में एक voice mail कर देता है कि वो इस वक्त London में है Patrick ऐसा ही सीलिय कर रहा था क्योंकि अगर investigation हुई तो कोई उस पर सक नहीं करेगा क्योंकि सबको यहीं लगेगा कि पॉल इस वक्त London में है अगले दिन Patrick की office में detective आता है इसका नाम Donald था वो यहां उसे बताता है कि कल से Paul उन्हें नहीं मिल रहा फिर Donald उससे उसके हिवारे में सवाल करने लगता है कि वो कहां से graduate है और कहां रहता है फिर बात में उससे Paul की वारे में पूछनी लगता है कि उसकी नजरों में वो कैसा है तब Patrick उससे बताता है कि Paul एक अच्छा इंसान नहीं है वो drugs का यूज करता है और काफी घमंडी भी है इसके बाद डोनाल डवी के लिए यहां से चला जाता है अब रात में Patrick घर जाते वक्त रास्ते में से एक लड़की क्रिष्टी को पैसो का लालस देकर अपने साथ ले जाता है और एक दूसरी लड़की को फोन करके बुला लेता है यहां वो उन्हें ड्रिंक ओफर करता है इसी वीच हम देखते हैं कि वो उन दोनों को खुदों का नाम पॉल बताता है यससे उन्हें उसका असली नाम पता ना चल सके अब कुछ टाइम बाद वो उनके साथ इंटीमेट होनी लगता है यहां वो इंटीमेट होते वक्त उनकी वीडियो भी मना रहा था अगले दिन सुबा में जब दोनों लड़कियां घर जाने को कहती हैं तो उन्हें वहाँ जाने से मना करता है और एक धार-धार टूल लेकर उन्हें हर्ट करना सुरू करतेता है इसके बाद जब उसका उनसे मन भर जाता है तो उन्हें पैसे दे कर यहां से भीज देता है अब अगले दिन वो फिर से अपने साथियों के साथ रेस्टोरेंट में इंजॉय कर रहा था तब ही यह लूईस आता है और उन्हें अपना बिजनिस कार्ड दिखानी लगता है जो की देखने में काफी अच्छा लग रहा था लेकिन पैट्रिक को फिर से अपनी अलवा किसी का कार्ड पसंद नहीं आता जिस वरा से वो फिर से अग्रेसिव दिखनी लगता है लेकिन पैट्रिक उससे कोई बात ठीक से नहीं बताता के ऐध डोनल्ड उसे दो दिन बात लंच आने को कहता है ताकि वो बागी बाते वहां कर सकें इस पर पैट्रिक हा कर देता है अब पैट्रिक डोनल्ड के सवालों से पग गया था और अपना गुस्सा निकालने के लिए एक लड़की को उटनी के पास जाता है जो कि उसके साथ ही फ्रेंड की फियोंसे है दोनों अपस में इंटिमेट होते हैं और कुछ दिर बाद में पैट्रिक यहां से चला जाता है अब रात में एक बार में आता है और एक तरफ आकर ड्रक्स को कंज्यूम करनी लगता है इसके बाद वो यहां से भी एक लड़की को अपने साथ ले आता है और उसके साथ भी इंटिमेट हो जाता है अगले दिन ओफिस में उसकी एसिस्टेंट जीन उससे मिलनी आती है इस पर पैट्रिक उसे आज रात अपने घर ड्रिंक पर इंवाइट कर देता है और वो आने को तयार हो जाती है फिरम रात का सीन देखते हैं जहां जीन उसके घर आई होती है यहां वो यह एक जगा बैट कर खुद से ही बाते कर रहे होती है तवी पैट्रिक अलमारी से एक 스टेब गन लाता है और जीन के सरपर स्टेब करने ही वाला होता है तवी उसकी फियांसे एवलिन का फोन आ जाता है और वो उसे फोन पर ही सुनाने लगती है क्योंकि उसे पता चल गया था कि जीन उसकी घर पर है इसके बाद पैट्रिक जीन को घर से भेज देता है अब अगले दिन पैट्रिक और डोनाल्ड एक रेस्टोरेंट में बैट कर लंच कर रहे होते हैं यह हम देखते हैं कि डोनाल्ड को सख होनी लगा है कि उसे गायब करने में उसके साथियों का हाथ है यह सुनकर पैट्रिक की हालत खराव होनी लगती है लेकिन फिर भी वो उसके सामने नॉर्मल वीहेव करता है अब रात में वो फिर से रोड वाली लड़की कुष्टी के पास जाता है और उसे फिर से साथ चलने को कहनी लगता है लेकिन इस बार वो उसके साथ जाने से मना कर देती है इसके बाद पैट्रिक उसे ज्यादा पैसो कर ललस दे कर उसे अपने साथ ले ही जाता है साथ ही वो दूसरी लड़की को भी फिर से बुला लेता है अब वो उन दोनों को लेकर अपने एक नई अपार्टमेंट में आ जाता है जो कि बिलकुल सुनसान था अब वो दोनों की ड्रिंक में दवाई मिला देता है जिससे दोनों जल्द ही नसे में आ जाती है इसके बाद वो दोनों के साथ इंटीमिट होता है और तभी वो दूसरी लड़की को चाको से काट देता है इससे उसका खून निकलना सुरू हो जाता है ये देखकर क्रिष्टी डर जाती है और जल्दी से आँसे भागने लगती है वो भागते हुए एक दूसरे कमरे में आती है जहां उसे काफी लोगों की डैड बोडी दिखाई देती है यानि उन्हें भी उसने ही मारा था अब इदर पैट्रिक एक चैन्सो लेकर उसके पीछे पढ़ जाता है कृिष्टी भागती हुए सीणी उसे जानी लगती है तब ही उपर से पैट्रिक चैन्सो को फिंक देता है जो कि सीधा आग उसके लग जाती है और मोके पर ही उसकी मौत हो जाती है अब अगले दिन वो अपनी फ्योंसे एवलिन से मिलता है और उससे कहता है कि तुम मेरे लायक नहीं हो जिस वरा से उसे काफी बुरा लगता है और वो रोनी लगती है अब पैट्रिक उसे वहें छोड़ कर भार आ जाता है कैर वो रात में एक एटियम से पैसे निकाल रहा था तब उसके पास एक कैट आती है और हम देखते हैं कि एटियम की स्क्रीन पर लिखा है कि कैट को मुझे खिलाओ यानि वो एटियम उस कैट को खाना चाता है अब पैट पैट्रिक उन से बचने की काफी कोशिश करता है लेकिन वो उसका पीछा नहीं छोड़ते इसके बाद पैट्रिक गन से वहां मौझूद सभी पुलिस वालों को मार देता है इसके बाद वो अपने अपार्टमेंट की तरफ जानी लगता है जहारास्ते में आने वाले पियो पैट्रिक उसे वोईस मेसेज भेज देता है जिसमें वो मान लेता है कि उसने अभी काफी काफी लोगों को मारा है और पिछले दिनों में उसने काफी सरे कतल किये हैं और पॉल को भी जान से मार डाला अब अगली सुबा पैट्रिक पॉल के अपार्टमेंट में जाता है ताकि वहाँ अगर कोई सबूत हो तो उसे मीटा सके लेकिन जब वहाँ पहुंचता है तो वहाँ कोई सामान नहीं होता बलकि वहाँ कुछ लोग सफाई कर रहे होते हैं और उसका घर सेल होने वाला था वो अलमारी भी चेक करता है लेकिन उसे वहाँ कोई भी डैट बोडी दिखाई नहीं देती इसका मतलब था कि वहाँ कोई बोडी थी ही नहीं लेकिन पैट्रिक को अब भी यकीन था कि उसीने सारे खून किये हैं अब कुछ देर बाद ने वो डोनेल्ड से मिलता है जो उसे बताता है कि पॉल ठीक है और वो इस वक्त लंदन में है और ये ख़वर उसे वहाँ की पुलिस से मिली है उसकी ये बाते सुनकर वो काफी जदा परिसान हो जाता है और बहार नेगलकर जीन को फोन करता है और कहता है कि उसे उसकी मदद करनी होगी तुमें मुझे बचाना होगा जो कि मैंने काफी सारे खून किये हैं उसकी ये बाते सुनकर उसे कुछ समझ नहीं आता जिसके बाद जीन पैटरिक के ओफिस में जाकर ड्रोवार को चेक करनी लगती है इसी वीच उसे एक फाइल मिलती है जिसमें उसने काफी मॉर्डर सीन वाले ड्रोइंग्स बना रखी थी और ये सेम वैसे ही थी जैसे उसने मॉर्डर किये थे दूसरी तरफ पैटरिक एक रैस्टोरेंट में आता है जहां उसे हैरोल्ड मिलता है वो उसके पाश जाता है और अपनी रात वाले मैसेज के बारे में पूछनी लगता है तब वो उसे बताता है कि उसका वो मैसेज काफी ज़्यदा फणी था और उसे पैट्रिक पर यकीन है कि वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता अब पैट्रिक यहाँ फिर से अपने सभी मॉर्डर कबूल करता है इसके बाद हैरोर्ड उसे बताता है कि कुछ टाइम पहले ही लंदन में उसने पॉल के साथ डिनर किया है और वो बिलकुल ठीक है पैट्रिक जब उसकी ये बात सुनता है तो काफी ज़्यादा घबरा जाता है क्योंकि अभी उसे लग रहा था कि उसने सब को मार दिया है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है तो दोस्तों इस मूवी में पैट्रिक ने अपने मायंड में ही उनistic लोगों का खुनी खुदको मान लिया था जिनसे वो किसी भी तरह से नफरत करता था लेकिन असल में उसने किसी का मर दर नहीं किया था बलकि वो अपनी imagination में ही लोगों को मारा करता था और वो से काफी real लगता था जिस वरा से वो अभी भी खुद को उन सभी murders का दोसी मान रहा है और इसी के साथ ये movie अहीं पर खतम हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इस movie की explanation पसंद आई हो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए बाकि मैं वीडियों आप से न्यूव वीडियो में तिल देंट टेक क्यार लव यू बाई बाई